सबको मेरा वॉइस आ रहा है ऑनलाइन में? Is the audio video clear? Video पूरा प्रॉपर आ रहा है, ऑडियो पूरा प्रॉपर आ रहा है? सब लोग माइक ऑफ रखेगा, कोई भी टाइप का क्वेरी होने से चैट बॉक्स पे टाइप करेगा, ठीक है? मैं हर दस दस मिनट में चैट बॉक्स देखते रहूँगा। ठीक है, नमस्कार। आज हमारा है पहला क्लास कैलकाटा सेंटर में। तो अभी जैसे यहाँ पर CM1 के भी बच्चे हैं और CS1 के भी बच्चे हैं, ठीक है? तो ऐसा तो कोई नहीं है ना जो मतलब CM1 का है बट वो पहले CS1 कर चुका है, क्योंकि उसके लिए आज का क्लास वेस्ट हो जाएगा। हाँ तो कोई बात नहीं, सुन लो, ठीक है, ठीक है, कोई बात नहीं। देखो मेनली क्या है ना, हम लोग का आने वाला चार से पांच क्लास, ठीक है, जो स्टेटिस्टिक्स का है वो कॉमन रहने वाला है, ठीक है। तो I will make myself very clear, उसका जो टाइम है साढ़े दस बजे से है, ठीक है, एक मिनट रुकना, ठीक है। तो उसका जो टाइम है ना वो साढ़े दस बजे से है। पहले थोड़ा बेसिक बेसिक हम तुम लोग को बात बता देते हैं। अभी हम लोग स्टैट्स में अगर तुम देखेगा ना, तुम्हारा डैशबोर्ड में, ठीक है, तुम्हारा डैशबोर्ड में, अब डैशबोर्ड में भी देखो दो चीज है। जो बच्चे थोड़े पहले एडमिशन लिए, जैसे मान लो जून में, जुलाई में जो लोग लिए हैं या फिर अगस्त में जो लोग लिए हैं, वो लोग को क्यू फोरम मिला होगा, ठीक है। और dashboard is just a replica of that, दोनों में सेम चीज है, कंटेंट दोनों में सेम जा रहा है, ठीक है। बेसिकली क्यू फोरम को हम लोग धीरे धीरे करके फेज आउट कर देंगे, ठीक है, क्योंकि हमारा एक ही वेबसाइट पे वो चीज आ गया, ठीक है। तो जो भी टाइम टेबल है वो तुमको पूरा डैशबोर्ड पे पूरा दिख जाएगा, पूरा मार्च तक का, ठीक है। वो अगर अपडेट नहीं हुआ तो वो हो जाएगा दो से तीन दिन में, पूरा मार्च तक का तुम लोग को दिख जाएगा। Now CS1 का तो चलो आज से पूरा क्लास है प्रॉपर, ठीक है, कि हम लोग चालू करेंगे बेसिक प्रोबेबिलिटी और Random वेरिएबल से, ठीक है। और जो लोग CM1 का है, जैसे CM1 में दो टॉपिक होता है, एक होता है तुम्हारा सर्टेन कैश फ्लोज और एक होता है तुम्हारा कंटिजेंसीज, जो लाइफ इंश्योरेंस का जो पार्ट है जिसमें अनसर्टेनिटी रहता है। तो उस क्लास के लिए तुमको स्टेटिस्टिक्स का दरकार है, ठीक है। तो मैं तुम लोग को आने वाला चार से पांच क्लास में चालू करवा दूंगा। I will complete the topic of random variables एकदम अच्छे से, मीन क्या होता है, वेरिएंस क्या होता है, ठीक है। उसके बाद तुम लोग का क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तुम लोग का डैशबोर्ड में जहां पर अनाउंसमेंट्स है उसमें देखना यूट्यूब का एक प्लेलिस्ट दिया होगा, ठीक है। यूट्यूब का एक प्लेलिस्ट दिया होगा जिसमें शिवांगी मैम का पंद्रह के आसपास लेक्चर्स होगा, ठीक है। माने उसमें एक एक घंटे का और फोर्टी मिनट्स का, वन आवर ट्वेंटी मिनट्स का, अप्रोक्सीमेटली पंद्रह से सोलह घंटे का बेसिक स्टेटिस्टिक्स का एक प्लेलिस्ट है। वो तुम लोग को पूरा एकदम अच्छे से कंप्लीट करना है। चाहे तुम कोई भी कोर्स कर रहे हो उससे फर्क नहीं पड़ता, ये एक ऐसा बेसिक चीज है जो तुम लोग सबको आना चाहिए, ठीक है। तो अभी जो बच्चे ऐसे हैं जो CM1 पेपर में एडमिशन लिए फॉर द फर्स्ट टाइम, उनको साढ़े दस बजे आना है। वो लोग गलती से आ गया कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो तुम लोग जो लोग ऑलरेडी पहले कर चुके हैं तुम लोग को नहीं आना है, ठीक है। एक दो क्लास बट आएगा तो अच्छा ही है, फ्लो बना हुआ रहेगा। पहले का कब पढ़ा हुआ है, दो तीन महीना पहले का पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो आ जाओ, एक दो क्लास में क्या ही फर्क पड़ेगा। और, अ, तुम लोग का जो नॉर्मल जो रूटीन है CS1 का वो साढ़े दस बजे से रहेगा, ठीक है। और CM1 का दो टाइम पे क्लास होगा, साढ़े दस से बारह और साढ़े बारह से दो, ठीक है। तो पहले पेपर बी होगा और फिर पेपर ए होगा। पेपर बी हर दिन नहीं होगा, दो से तीन दिन होगा। वो डैशबोर्ड पे पूरा प्रॉपर दिख जाएगा तुम लोग को, ठीक है ना। पूरा हर एक चीज उसमें मेंशन्ड होगा, उसको अपने फोन पे लॉगिन कर लो और हर दिन में दो से तीन बार देखा करो, ठीक है। तो ये है एक चीज, ठीक है, बेसिक चीज मैंने बता दिया। उसके बाद में हम लोग का स्टैट्स का जो क्लास का जो फ्लो रहेगा, लाइक टेन थर्टी ए एम से लेके ट्वेल्व थर्टी पी एम तक, ठीक है। तो ये वाला जो क्लास है ये चलेगा, ये वाला जो तुम लोग का बैच चालू हो रहा है। बैच खत्म कब होगा? बैच तुम लोग का खत्म होगा नवंबर मिड में, ठीक है। सो CS1 में क्या है ना, बहुत ज्यादा कुछ, आ, आ, बहुत ज्यादा कुछ वैसा नहीं है कि भाई बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्सिटी है या फिर बहुत लंबा सिलेबस है, तो वैसा नहीं है। हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं 45 टू 50 डेज में हम लोग पूरा कवर करेंगे, ठीक है। उसके लिए तुम लोग को क्या करना है, मेरा जो क्लास है वो करना है, ठीक है। अभी जैसे क्या है, 29 से लेके फिफ्थ तक मेरा क्लास होगा, ठीक है। फिर उसके बाद में मैं तुम लोग को थोड़ा काम दूंगा करने के लिए, फिर उसके बाद में मैं तुम लोग को थोड़ा काम दूंगा करने के लिए। फिर उसके बाद में 14 टू 17 तुम लोग का क्लास होगा, ठीक है। फिर इसके बाद में तुम लोग का जो क्लास होगा दिवाली के बाद होगा, ठीक है, फोर्थ से लेकर के फिफ्टींथ। तो ये जो Classes हैं इसके अलावा क्या होंगी ध्यान देना, इसके अलावा तुम्हारा रात में साढ़े नौ बजे से क्लास होगा। ये अभी धीरे धीरे करके चालू होगा, वीकली थ्री टाइम्स ये क्लास रहेगा। इसमें तुम लोग को पेपर भी कराएंगे, ठीक है। हाँ फटाफट जाओ। इसमें तुम लोग को पेपर भी कराएंगे वीकली थ्री टाइम्स जो होगा, धीरे धीरे करके इसको ऑलमोस्ट एवरीडे कर देंगे। और संडे को भी तुम लोग का क्लास होगा, बट uh, मेरा जो क्लास होगा वो यहां से होगा, शिवांगी मैम का जो होगा वो फिजिकल मोड में होगा। सिद्धांत सोंथलिया सर पेपर बी का जो क्लास लेंगे वो घर से होगा ऑनलाइन। कुछ भी ऐसा प्रॉब्लम हो तो शिवांगी मैम डाउट्स क्लियर कर देंगी। रिकॉर्डेड में paper B C S one B का पूरा सेट एकदम अच्छे से डाला हुआ है, पेपर ए और पेपर बी का। तुम लोग को क्या करना है अभी, जैसे क्या है तुम लोग का जो लोग भी सीयू से है, माने जो कैलकाटा में जैसे जेवियर्स है या फिर कोई भी कॉलेज में पढ़ रहे हैं, तो नवंबर थर्ड या फिर फोर्थ वीक से तुम लोग का एंड सेम एग्जाम्स होगा, ठीक है। नवंबर थर्ड फोर्थ वीक से जो एंड सेम एग्जाम्स होगा, तब से लेकर के तुम समझ लो जनवरी मिड, सॉरी दिसंबर मिड तक तुम लोग का एग्जाम चलेगा। दो से तीन हफ्ता, जैसे मान लो बारह से पंद्रह दिसंबर तक तुम लोग का एग्जाम खत्म होगा। फिर उसके बाद पूरा क्रिसमस फील आ जाएगा, ठीक है ना। फिर उस समय छुट्टी है, कोई बाहर जा रहा है, तो प्रॉपर पूरा वो स्ट्रक्चर बन नहीं पाता है, ठीक है। सो इसीलिए तुम समझ लो नवंबर मिड, क्योंकि तुम लोग को देखो कॉलेज एग्जाम के लिए भी छह सात दिन तो बे, बेसिक पड़ेगा ना, एटलीस्ट जल्दी जल्दी एटलीस्ट छह से सात दिन पड़ेगा। अगर मान लो नवंबर बीस बाईस तारीख से एग्जाम है तो समझ लो नवंबर पंद्रह के बाद क्लास नहीं होगा, ऑनलाइन वाला होगा, मेरा नहीं होगा। तो नवंबर मिड से लेकर के दिसंबर तक तुम लोग कॉलेज एग्जाम पे पूरा ध्यान देगा। फिर इसके बाद जो लोग को घर जाना होता है वो लोग घर चला जाता है, या फिर जो लोग को बाहर जाना होता है, बहुत कम सेक्शन बनता है, मतलब दस में समझ लो दो बच्चे इंटरेस्टेड होते हैं, तो इस टाइम पे तुम लोग को रिवीजन करना है। इसके बाद जनवरी में जब सब लोग वापस आ जाएंगे, लाइक अज्यूमिंग जनवरी सेवेंथ, ठीक है, जनवरी सेवन टू जनवरी ट्वेंटी एट पूरा क्लास होगा, ठीक है। जनवरी सेवन टू जनवरी ट्वेंटी एट, इसमें हम लोग रिवीजन भी करेंगे, जो हम लोग का लेफ्ट ओवर टॉपिक्स होगा वो भी हम लोग करेंगे, ठीक है। जो तुम लोग का डाउट्स होगा, पास पेपर जो भी कराना होगा वो हम लोग इसमें लगातार तीन हफ्ते जो होंगे उसमें हम लोग करेंगे। Now the point is, physical class कोई भी मिस मत करना, ठीक है। तो अभी जैसे क्या पैटर्न है मैं तुमको बताता हूं।
पैटर्न क्या हो गया है, कुछ कुछ शुरू में आएंगे, फिर धीरे धीरे करके हर क्लास में गायब। मेरे को बुखार हो गया है, मेरा सर दुख रहा है, ऑनलाइन कर ले क्या। It's not about saving your travelling time, it's about being in the class, ठीक है ना। जो क्लास होगा उसको यहां पर आके करना डिसिप्लिन मैनर में, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। तो क्लास तुम लोग कोई भी मिस मत करना। तुमको तुम्हारा सीनियर लोग बोलेगा, जो लोग पहले एक दो पेपर कर चुका है, क्यों जा रहा है तुम, क्यों जा रहा है क्लास में, क्यों जा रहा है तुम, घर पे पढ़ क्यों नहीं रहे, उसका क्यों सुनना है तुमको, मेरा सुनो, हम भी उसका सुन के देखो कहां पहुंचा है। तो बकवास है सब, ठीक है ना। तो जो फिजिकल क्लास होगा वो फिजिकल करना है, दुर्गा पूजा का छुट्टी देना है, दिवाली का छुट्टी देना है, वो प्रॉपर पूरा स्केड्यूल में है, ठीक है ना। और अलग से लेकिन क्लास सारा आएगा तभी तुम लोग का वो फ्लो बनेगा, नहीं तो फ्लो नहीं बनता पढ़ाई का, ठीक है। सो तुम लोग अगर मेरे साथ साथ अच्छे से करेगा तो नवंबर मिड तक हम लोग एक अच्छा चंक कवर कर सकते हैं। और जो लोग घर पे भी पढ़ाई कर रहे हैं, जो लोग घर पे भी रिकॉर्डेड लेक्चर्स देख रहे हैं, CS1 जैसा सब्जेक्ट 50 डेज में एकदम आराम से किया जा सकता है। ताकि जब जो लोग पहले एग्जाम दिया है फिर नहीं दिया, रिजल्ट दिसंबर में आएगा, तो उसके बाद हम लोग कोई और पेपर प्लानिंग कर सकते हैं, या फिर तुम लोग खुद, खुद से जो लोग फर्स्ट टाइम दे रहे हैं तुम लोग खुद एक और पेपर प्लान कर सकते हैं, छोटा पेपर। तो 50 days of time is sufficient to prepare for CS1, 200 hours of effort is required. So from today per day you need to invest रफली 3 टू 4 आवर्स, ठीक है ना। बाकी हम ज्यादा कुछ बोलेंगे नहीं, बाकी तुम लोग का कॉल है, ठीक है ना। But if you all as Calcutta students, if you don't come in physical class, then I will stop conducting physical class here. If after 1 month I see only 2 students they are coming, I'll, I'll stop conducting. तुम लोग सबको आना होगा, because it's very difficult to see in the camera and teach. For that I have a setup at my home. 5 crore का सेंटर क्यों बनाया मैंने? यस, तो इसीलिए बनाया ना कि यहां पर आके पढ़ सको, लाइक माइंडेड लोगों से मिल सको। खाली पढ़ लेने से नहीं हो जाता है, तुमको वो इकोसिस्टम का दरकार पड़ता है जब तुम लाइक माइंडेड लोगों से मिलेगा। जर्नी थोड़ा लंबा है, 4-5 साल का तुमको लाइक माइंडेड लोगों से मिलना पड़ेगा, ठीक है। हर चीज, हर चीज दरकार पड़ता है, ठीक है। तो यहां पर आके तुमको क्लास करना है, ठीक है। चलो अब जैसे हेडिंग लगाओ, CS1 का जो पेपर है, तुम CS1 दे रहे हैं चाहे तुम CM1 दे रहे हैं, तुम IFoA से करो चाहे II से करो, तुमको दो एग्जाम देना पड़ता है। बेसिक इंफॉर्मेशन ये है, जैसे इसमें दो एग्जाम होगा, एक होगा तुम्हारा पेपर ए और एक होगा तुम्हारा पेपर बी। पेपर ए अगर तुम IFoA से करता है तो वो तुम्हारा बेसिकली MS word पे होगा, ठीक है। और अगर तुम II से दे रहे हैं तो वो पोर्टल पे होगा, MCQ बेस्ड होगा, ठीक है। और पेपर बी तुम्हारा जो होगा वो आर Programming होगा CS1 में।
अब इसको जितना अच्छे से समझेगा ना उतना ही अच्छा तुम इसमें कर पाएगा। CS1 में उल्टा है, क्योंकि क्या प्रॉब्लम होगा, तुमको वो लोग पूरा एक कोड दे देगा, आर Programming का ना एक पूरा स्निप दे देगा, तो जो आर Programming अच्छे से नहीं करेगा ना वो क्वेश्चन का आंसर कर ही नहीं पाएगा, 30 से 35 नंबर का क्वेश्चन। CS1 में कुछ कुछ टॉपिक्स ऐसा है जो CT6 से आया है, ओल्ड करिकुलम CT6 जब बना तो जैसे देखो CS2 बना तुम्हारा 4 प्लस 6 से, और CS1 जो बना वो तुम्हारा बना CT3 से। तो ये जो CT6 है इससे कुछ कुछ टॉपिक्स इसमें आया तब CS1 बना। अब कौन कौन सा टॉपिक्स है जो टुवर्ड्स the end का टॉपिक्स है, तो जो भी टुवर्ड्स the end का टॉपिक है वो हम लोग जनवरी में करेंगे, जैसे कि Bayesian statistics, credibility, GLM and EBCT। ये जो चार टॉपिक्स है जो तुम्हारा CT6 से आया वो हम लोग जनवरी में करेंगे, because we need to be on the safe side. By December we are targeting till hypothesis testing, ठीक है। So we are going to start with probability distribution, random variables, basic probability, conditional probability, फिर धीरे-धीरे करके हम लोग आगे जाएँगे, we will do move to generating functions, joint distributions, conditional expectations, ठीक है। उसके बाद में हम लोग सेंट्रल लिमिट थ्योरम में मूव करेंगे, सैंपलिंग में जाएँगे, पॉइंट एस्टिमेशन में जाएँगे, ठीक है। फिर उसके बाद तुम्हारा पॉइंट एस्टिमेशन के बाद तुम्हारा स्कोरिंग टॉपिक्स चालू होता है। स्कोरिंग टॉपिक्स जैसे कि confidence intervals and hypothesis testing. और उसके बाद एक एक क्वेश्चन ऐसा आता है आज के दिन पे, तुम कोई भी एग्जाम दे रहा हो ActuarialScience में अभी ऐसा पेपर बनने लग गया है IFoA से स्पेसिफिकली, उसमें तुमको बहुत कम रिलेशन मिलेगा इंस्टीट्यूट के मैट से, because it's a open book exam. So they are testing your knowledge कि तुम क्या सीखा है और तुम उसको कितना प्रैक्टिकली अप्लाई कर पा रहे हैं। हर क्वेश्चन में तुम हर कोई भी पेपर निकालो उसमें तुमको 25 से 30% ऐसा मिलेगा जो एकदम नया क्वेश्चन है, पहले कभी नहीं देखा है। तो वो सिर्फ वही आदमी बना सकता है जो पूरा कंटेंट को अच्छे से स्टडी किया है। कंटेंट को अच्छे से स्टडी करने का मतलब तुम अपना जब डैशबोर्ड खोलेगा, सॉफ्ट कॉपी का सेक्शन में जाएगा, क्लास तो है ठीक है, तुमको इंस्टीट्यूट का मैट का पीछे का सारा क्वेश्चन बनाना पड़ेगा, ठीक है, तुमको सारा एक्स असाइनमेंट बनाना पड़ेगा, वाई असाइनमेंट बनाना पड़ेगा, पेपर बी का जितना भी सारा रिसोर्स है, IFoA का, IAI का। अब हम लोग का चैप्टर वाइज एमसीक्यू है, ठीक है, चैप्टर वाइज हम लोग का एमसीक्यू है, तो चैप्टर वाइज जो एमसीक्यू है वो तुम लोग को सॉल्व करना पड़ेगा। एंड 3 सेट ऑफ डिटेल्ड मॉक है, ठीक है, वो मॉक कोई देता नहीं है। एक मिनट, एक मिनट, यहाँ से कहाँ आ रहा है भाई, इस स्टेज पे चढ़ने के लिए 15 साल मेहनत किया मैंने, ठीक है। तो कहीं भी बैठ जाओ। तो बेसिकली सुनो, अब क्या है, अब जैसे कोई भी एक टॉपिक पकड़ेगा, ठीक है, कौन कौन CS1 दे रहे हैं हाथ उठाओ, ठीक है ना, कोई भी एक टॉपिक पकड़ेगा, ठीक है, प्रॉब्लम कहां पर आएगा समझो, तुम्हारा एक टॉपिक वीक रह गया, फॉर एग्जांपल बेसियन स्टैट्स, ठीक है, पूरा पेपर में तुमको खाली बेसियन स्टैट्स नजर में आएगा, ठीक है। तो ये प्रोफेशनल एग्जाम में तुम कोई भी टॉपिक छोड़ के नहीं जा सकता है, या फिर तुम्हारा कोई भी टॉपिक कमजोर नहीं रह सकता है, क्योंकि 10 में 50% माने 5 केस ऐसा होगा जो तुम छोड़ के गया उसी से बहुत बड़ा क्वेश्चन आएगा, बहुत हाई चांस है। हम लोग क्या सोचते हैं कि बहुत लो चांस है, हम जो हम जो छोड़ के जा रहा है वही उसका दिमाग में आएगा, वही क्वेश्चन देगा, हाँ वही आएगा, क्योंकि उसको पता है कि तुम क्या छोड़ के जाएगा और वही पेपर में आएगा, ठीक है। तो क्योंकि उसको पता है ना बेसियन स्टैट्स, जीएलएम, ये सब कॉम्प्लेक्स टॉपिक्स है, सब माइंडसेट they know, वो लोग कितना साल से पेपर सेट कर रहे हैं, तो कुछ भी छोड़ के हम लोग नहीं जा सकते हैं, ठीक है। आज हम लोग क्लास चालू कर रहे हैं, ठीक है, तुम लोग का 5 तारीख को टेस्ट होगा, ठीक है। अभी आज हम जो भी पढ़ाएंगे आज से लेके 4 तारीख तक, 5 तारीख को उसका टेस्ट होगा, ठीक है। उसमें जो भी जीतेगा ऑफलाइन ऑनलाइन मिक्स, उसको हम लोग कैश रिवॉर्ड देंगे 1100 रुपए का, ठीक है। तो सारा और फिजिकल में एक मैंडेशन क्या है, माने मैंडेटरी क्या है कि सारा क्लास में जो आएगा वही टेस्ट दे सकता है। एक भी क्लास अगर मिस आज आ गया ना, अब जैसे मान लो आज जो ऑनलाइन में है तो तुम अब आ गया आज, अब तुम मिस नहीं कर सकता है। अब कल 10 लोग अगर और एडमिशन लेके जुड़ता है तो कल से वो लोग का काउंट होगा, लेकिन तुम लोग का आज से काउंट होगा। एक भी क्लास मिस करेगा तो फिर वो प्राइस तुम लोग एप्लीकेबल है, टेस्ट दो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, प्राइस नहीं मिलेगा, ठीक है। चलो अब हम लोग चालू करते हैं। तो ये था बेसिक इंट्रोडक्शन इसके बारे में, ठीक है भाई। थोड़ा सा तुम लोग को रेगुलर पढ़ाई करना पड़ेगा और बाहर में जो भीड़ है उसका बात से थोड़ा दूर रहना पड़ेगा, फोकस होके करेगा। अब जैसे जो बच्चा लोग मान लो 2 साल पहले हम लोग को ज्वाइन किया, आज वो लोग को जब मैं देखता हूं वो लोग का C M C S C B एकदम क्लियर हो गया है। Now they moving towards the CP series, कोई सीपी 1 2 ले रहा है, कोई सीपी 2 3 ले रहा है, ठीक है। तो बहुत सिंपल है, 3 साल पहले जो लोग ज्वाइन किए आज वो लोग S P S A level पे है। तो it's very clear, stage is set, you have the pathway, but you need to be very consistent. आज इतना सारा लोग है ना, इसमें से कोई 2 या फिर 3 टिकेगा 3 साल बाद, जो एंड तक टिकेगा, हो सकता है कोई फेल हो जाए, क्या दिक्कत है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दो एक, एक पेपर में फेल हो भी गया, मैं इतनी बार फेल हुआ जितना बार तो तुम लोग अटेम्प्ट भी नहीं देगा, तो उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है ना। तो एंड तक टिकना is very important. 4 साल, 4 इयर्स, ठीक है, this 4 years are very important for you. चलो हेडिंग लगाओ। <clears throat> नो, कितना बजे क्लास था? वहां जाओ, हेलमेट यहां साइड में रख दो।
अंदर सो ऑनलाइन में यहाँ तक सबको सब कुछ बातें समझ में आती है? Yes Rakesh Singh, paper is full MCQ based. नहीं बैठ पाएगा, सामने बैठो ना, बैठ पा रहा है, पीछे जगह है। चलो आओ आगे बढ़ा जाए। तो सबसे पहले कुछ बेसिक प्रोबेबिलिटी का हम लोग देख लेते हैं एक बार, ठीक है। तो बेसिक प्रोबेबिलिटी में अब जैसे देखो, प्रोबेबिलिटी का मतलब हम लोग क्या समझते हैं? प्रोबेबिलिटी का मतलब ये होता है चांस, ठीक है ना। तुम एक डाई रोल किया तो क्या क्या आ सकता है बताओ, क्या क्या आ सकता है? एक सेकंड रुक जाओ, तुम बताओ क्या क्या आ सकता है। One two three four five six आ सकता है। अब लूडो में गोटी कब खुलता है? छह पे खुलता है, तो छह आने का प्रोबेबिलिटी क्या है? One out of six outcomes, right? So probability कोई भी चीज का जब हम लोग निकालते हैं तो उसका अपना क्या बनता है, अपने को क्या चाहिए? Favourable number of outcomes, favourable number of outcomes divided by total number of outcomes. यही अगर मैं बोलता हूँ कि मैं एक डाई थ्रो करूँगा एंड ऑड नंबर आएगा, इसका प्रोबेबिलिटी बताओ तो क्या होगा? हाफ क्यों होगा? क्योंकि ऑड नंबर क्या क्या है? वन थ्री फाइव, तो थ्री आउटकम्स आउट ऑफ सिक्स, ठीक है, ओके। अब एक बात बताओ, ये क्या है? प्रोबेबिलिटी ऑफ ये जो ए लिखा है, ये ए क्या है? ये एक इवेंट है, ठीक है। तो इवेंट जानने के लिए सबसे पहले हम लोग को जानना पड़ेगा कि सैंपल स्पेस क्या होता है। सैंपल स्पेस का मतलब है जब हमने बोला कि हम एक डाई रोल कर, अब एकदम ध्यान देना सब लोग, ठीक है। अब चालू हो गया क्लास, अब दायां बायां बैक से खेलना, फोन मचकाना कुछ नहीं चलेगा, एकदम ध्यान से सुनो। सैंपल स्पेस का मतलब क्या होता है कि जब तुम एक डाई रोल करता है तो क्या क्या चीज आ सकता है, सारा सारा सब कुछ। तुम्हें कॉइन टॉस किया तो क्या क्या आ सकता है? Head tail, that is the sample space, set of all possible outcomes. तुम एक पैक ऑफ कार्ड्स का बात करो तो क्या क्या आ सकता है टोटल में? 52 आउटकम्स है, that is the set of all possible outcomes, ठीक है। सो सैंपल स्पेस के लिए लिखना set of all possible outcomes.
इसके बाद लिखना इवेंट। Now what is the event? Event क्या है? इवेंट क्या है? Event is a subset of a sample space. ठीक है, सबसेट का मतलब, अब जैसे मान लो तुमने एक डाई रोल किया, डाई रोल किया और मैं बोलता हूँ ऑड आएगा, इसका प्रोबेबिलिटी क्या है? ऑड आएगा। अब मैं बोलता हूँ एक डाई रोल किया तो क्या क्या आउटकम्स आ सकते हैं? 1 2 3 4 5 6। ऑड में क्या क्या है? 1 3 5। तो इवेंट क्या है? एक सबसेट है। किसका सबसेट है? सैंपल स्पेस का। अब देखो सैंपल स्पेस में क्या आ रहा था? 1 2 3 4 5 6 सारा आ रहा था, बट मैं बोला इवेंट है ए एंड वो है ऑड नंबर, तो ए में क्या क्या आएगा? 1 3 और 5। बट सैंपल स्पेस में क्या आ रहा था? 1 2 3 4 5 6 सब आ रहा था, राइट? तो इसका सारा एलिमेंट्स किसमें है? सैंपल स्पेस में है। बट क्या रिवर्स इज ट्रू? नहीं। तो ये उसका क्या हुआ? सबसेट। ठीक है ना? तो subset of what? Sample space. मैं यही बोलता हूँ इवन नंबर आएगा, तो इवन नंबर में क्या आता है बताओ? इवन नंबर में क्या आता है? 2 4 और 6 आएगा। ठीक है, बट सैंपल स्पेस का सारा चीज इवेंट में होगा, ट्रू या फॉल्स? सैंपल स्पेस का सारा चीज इवेंट में होगा, ट्रू या फॉल्स? चुप। हाँ यस, तुम बोलो। डिपेंडिंग ऑन इवेंट, ठीक है, तुम बोलो ट्रू या फॉल्स? एक बात बताओ, ठीक है, इवेंट तुम क्या डिफाइन करेगा? अब जैसे वो बोल रहा, हाँ ठीक है, मैं ये बोलता हूँ इवेंट हो सकता है 1 से 6 के बीच में आएगा, तब तो वही हो गया ना कि फेवरेबल भी 1 है और फेवरेबल भी 6 है और टोटल भी 6 है, बट सबसेट है। फॉर एग्जाम्पल इसका एग्जाम्पल ले लो, ऑड का एग्जाम्पल ले लो। अब बताओ, मैं बोल रहा हूँ इसका एग्जाम्पल लेते हैं, इवेंट ये है तो सैंपल स्पेस का सब कुछ इसमें है, ट्रू या फॉल्स? क्यों? बाकी नंबर्स नहीं है, बट इसका सब कुछ सैंपल स्पेस में है। सैंपल स्पेस क्या है? ये लिखा, कॉपी किया, ये सबसेट ऑफ कुछ छूट जाए तो कोई दिक्कत नहीं। ये दिस इज नैनो टेक्नोलॉजी। ये क्या है, मैं यहाँ पर लिख, पहले मैं बोर्ड पे लिखता था तो वो मिटा देने से मिट जाता था, अभी क्या है, ये आपके यहीं से अपलोड हो जाएगा उसमें। तुम समझ रहे हैं, manual intervention is very less, कोई दिक्कत नहीं। आप सुनिए दीदी, सुनिए, ठीक है। देखो अभी देखो 1 2 3 4 5 6, ठीक है, ये सैंपल स्पेस बना। अब मैं बोलता हूँ इवन नंबर तो क्या आएगा, 2 4 और, मैंने बोलने का मतलब ये है कि इवेंट का सब कुछ सैंपल स्पेस में है।
बट क्या इसका सब कुछ इसमें है? नहीं। इसीलिए ये क्या बोला जाता है? सबसेट बोला जाता है। ठीक है? यहाँ तक समझ में आया सबको? ठीक है। अब आगे बढ़िए। अब इसके बाद में प्रोबेबिलिटी ऑफ़ इवेंट ए ये किसके किसके बीच में लाई करेगा? प्रोबेबिलिटी ऑफ़ इवेंट ये किसके किसके बीच में लाई करेगा बताओ? हाँ? ज़ीरो टू वन के बीच में। क्यों भैया? प्रोबेबिलिटी वन से ज़्यादा क्यों नहीं हो सकता है? ठीक है। तो बेसिकली अगर मान लो मैं बोलता हूँ probability of impossible event, for example तुम एक डाई थ्रो किया एंड छह से बड़ा नंबर आएगा। Probability of a sure event, sure event का मतलब क्या है? तुम एक डाई थ्रो किया और वन और सिक्स के बीच में आएगा। ठीक है? इसको भी कॉपी कर लीजिए। CS1 का क्या प्रॉब्लम है पता है? सिलेबस इसका बहुत छोटा है। कोई करना चाहे तो एक महीना में कर सकता है। प्रॉब्लम क्या है ना, तुमको समझने में थोड़ा टाइम लगेगा और समझने के लिए तुमको एक क्लास वर्क कॉपी अलग बनाना पड़ेगा, होमवर्क कॉपी अलग बनाना पड़ेगा, क्योंकि तुम जो नोट्स जो लिख रहे हैं ना, वो तुमको बार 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 रिवाइज करना पड़ेगा। बार बार जितना बार रिवाइज करेगा उतना बार समझ में आएगा, धीरे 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 दिमाग में जाएगा। ठीक है, ये हो गया। अब इसके बाद, अब जैसे probability of A union B, इसका मतलब क्या होता है पता है? आइदर और, या तो ये या फिर ये या फिर दोनों, आइदर और। ठीक है, तो इसका जो फॉर्मूला बनता है PA plus PB minus P A intersection B. Intersection का मतलब होता है एंड, ये भी और वो भी, दोनों। ठीक है, अब ध्यान देना, हम लोग डायग्राम से समझते हैं। अब जैसे देखो, अगर ए यूनियन बी का बात करेंगे तो ये पूरा आएगा। अगर ये पूरा आ रहा है, ये मान लो ए है और ये मान लो बी है, तो फिर ये माइनस क्यों हो रहा है?
दो बार आ रहा है, एक बार ए में आ रहा है और एक बार बी में आ रहा है। एंड ये जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है, इसका मतलब क्या है? This is probability of A intersection B, मतलब ये वो पार्ट है जिसमें ए भी आ रहा है और बी भी आ रहा है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल एक बात, एक, एक एग्जांपल लेते हैं। अ, एक डेक में कितना कार्ड्स होता है? हाँ, 52। अब समझो king, king is a face card, ठीक है। हार्ट्स का किंग, हार्ट्स का किंग कितना है? एक है। हार्ट्स का किंग कितना है? एक है। अब मैं बोलना यह चाहता हूं कि हार्ट्स का जो किंग है, फेस कार्ड का मतलब क्या होता है? के क्यू जे। जैसे अगर तुम लोग एक डेक का बात करता है तो उसमें 52 कार्ड्स है, उसको हम लोग चार भाग में डिवाइड करेंगे, 13, 13, 13 और 13, ठीक है। तो there are 26 red cards and 26 black cards. Black में, रेड में क्या क्या आता है? हार्ट्स और डायमंड्स, और यहां क्या आएगा? क्लब्स और स्पेड्स आता है, ठीक है। अब देखो हार्ट्स टोटल में कितना है? 13 है। 13 आउट ऑफ हाउ मच? ये भी 13 है, ये भी 13 है, ये भी 13 है और ये भी 13 है। 13 आउट ऑफ हाउ मच? 52। तो कोई भी डेक में कार्ड जो है वो हार्ट्स होगा, इसका प्रोबेबिलिटी क्या है? 13 बाय 52, ठीक है। एंड वो एक फेस कार्ड होगा, वो एक फेस कार्ड होगा, इसका प्रोबेबिलिटी क्या है? चीज समझो, एक सेकंड रुको। फेस कार्ड पहले तो बताओ टोटल में कितना है। देखो हर एक डेक में क्या होता है? किंग, क्वीन और जैक, ये फेस कार्ड है। तो इसमें भी तीन फेस कार्ड है, ace is not a face card, इसमें भी तीन है, इसमें भी तीन है, इसमें भी तीन है। सो टोटल में कितने फेस कार्ड्स हैं? 12 फेस कार्ड्स हैं। किंग कितने हैं? चार है। अब तुम समझ पा रहे हैं, हम ऐसा दो इवेंट बना सकते हैं, कोई भी इवेंट। जैसे मान लो एक बनाया हार्ट्स का और एक बनाया फेस कार्ड का, कि वो हार्ट्स भी होगा और वो फेस कार्ड भी होगा, ठीक है। अब तुमको यह देखना है कि क्या ये दोनों चीज एक साथ हो सकता है। चीज समझो तुम, ये जो सेट है ये जॉइंट बनेगा कि डिसजॉइंट बनेगा, ये समझना पड़ेगा। अभी जैसे मैंने जॉइंट, अब बताओ क्या एक कार्ड फेस कार्ड भी हो सकता है और हार्ट्स भी हो सकता है, दोनों हो सकता है? यस और नो? यस। तो जॉइंट बनेगा कि डिसजॉइंट बनेगा? जॉइंट बनेगा, क्योंकि कॉमन पार्ट है।
समझा? तो वो देखना पड़ेगा अपने को। ये पूरा बेसिकली इसका था। तो टोटल में कितना फेस कार्ड्स हुआ? बारह फेस कार्ड्स हुआ, ठीक है? किंग कितना है? चार। क्वीन कितना है? चार। और जैक कितना है? चार, ठीक है? अब इधर आओ। अब जैसे ये समझ में आया ए ए यूनियन बी कैसे बोलेगा? आइदर और आइदर और जब मेंशन करता है मतलब क्या है? ए यूनियन बी ठीक है? माने बेसिकली ए या फिर बी या फिर दोनों। एंड इंटरसेक्शन का मतलब क्या है? दोनों, ठीक है? एक चीज मैं तुमको बताता हूं, डेक का एग्जांपल लेते हैं, ठीक है? तुम लोग कौन कौन ताश खेला है? वेरी गुड। जो लोग नहीं खेला है खेलो, ठीक है? ऑनलाइन रम्मी बिना पैसा का खेलो, पैसा मत लगाओ, ठीक है? तो बेसिकली उससे क्या होगा ना, तुमको प्रोबेबिलिटी अच्छा समझ में आएगा, प्रैक्टिकल चीज समझो। हाँ ठीक है, खेल भाई, ठीक है। मैं एक बार गया, मैं गोवा गया था, ठीक है, अभी तो नहीं, मैं चार साल पहले गोवा गया था, तो मैं कुछ कुछ में लगाया, हजार रुपये लगाया। मैं ऐसे एक वहाँ चिप्स होते हैं, ऐसे पैसा नहीं लगता है, ऐसे नहीं तो घर के नीचे ताश वैसा नहीं होता है वहाँ पर, हाँ, एकदम समझ रहे बात को, ऐसे मतलब ऐसे दो सिक्के मैं फेंका, ठीक है, मैं तो चला गया था, मेरे को लगा मेरी किस्मत नहीं है भाई, वो पांच सिक्के वहां रखा, तो फिर लास्ट में वो बोला सर आपका है, बोला वाह, ठीक है, तो ठीक है। तो बेसिकली अब ध्यान दो, अब जैसे ताश जो होता है उसमें क्या होता है, तुमको <clears throat> 52 कार्ड्स हैं। अब दो टाइप का होता है, एक तो मान लो तुम पत्ता उठाया, देखा, जो आया उसको तुम वापस रख दिया, ठीक है। तो पहली बार में फॉर एग्जांपल इक्का, ठीक है, पहली बार में तुम पत्ता उठाया, देखा इक्का, इसका प्रोबेबिलिटी क्या है? क्या प्रोबेबिलिटी बोला तुम? वन बाय थर्टीन, ठीक है, one by thirteen is the probability कि चार इक्का होता है, ठीक है। अब जैसे मान लेते कि तुमको कोई पर्टिकुलर इक्का चाहिए तो वन बाय फिफ्टी टू हो जाएगा, हार्ट्स का या फिर क्लब्स का, ठीक है, ये हो गया। तुम उसको देखा और रख दिया, जब तुम उसको फिर पीटेगा, मैंने बेसिकली मैश, ठीक है, फिर उसको तुम वापस से उठाया, तो तुम दूसरी बार जब तुम उठाएगा तो प्रोबेबिलिटी चेंज होगा कि नहीं होगा? कौन बोल रहा है होगा? वही तो मैं बोला, तुम सुन ही नहीं रहे, पूरा एक्शन करके दिखाया। मैं बोला देखा, उठाया, रख दिया, फिर पीटा, ये भी बोला ना।
ठीक है, तो प्रोबेबिलिटी क्या हो रहा है, चेंज नहीं हो रहा है। यही मान लो तुम देखा फिर साइड रख दिया तो प्रोबेबिलिटी, तो ये डिपेंडेंस और इंडिपेंडेंस समझना पड़ेगा। सेकंड जो ड्रॉ है, सेकंड जो मैं ड्रॉ कर रहा हूं, पहले जो आया उससे इंपैक्ट हो रहा है, क्योंकि पहले मान लो इक्का आ गया तो अब और इक्का कितना बचा, तीन बचा ना। तो सेकंड जो ड्रॉ आ रहा है वो पहले पे क्या हो रहा है, डिपेंडेंट, तो ये डिपेंडेंस हुआ। एंड इंडिपेंडेंस क्या हुआ कि तुम देखा और वापस से उसको रख दिया, जब प्रोबेबिलिटी चेंज नहीं हो रहा है, that is basically independence. ठीक है, तो ये जो ए इंटरसेक्शन बी है इसका फॉर्मूला क्या है, PA into PB if A and B are independent events. ठीक है, अब जैसे probability of A given B, probability of A intersection B by PB, मैं ब्रीफ में समझाऊंगा क्योंकि फिर जब हम लोग बेसियन स्टैटिस्टिक्स करेंगे तो सारा चीज करेंगे, लॉ ऑफ टोटल प्रोबेबिलिटी वगैरह सब कुछ करेंगे। अब इसको समझो, अब ए क्या है, इंडिपेंडेंट नहीं है, वो बी पे हो चुका है डिपेंडेंट। एक चीज समझना, जैसे मान लो ये है बैग वन और ये है बैग टू, इसके अंदर में कुछ रेड और कुछ ग्रीन बॉल्स है, इसके अंदर में रेड और ग्रीन बॉल्स है, ये थ्री, ये फोर, ये फोर, ये थ्री। ठीक है, पहले क्या सेलेक्ट करना पड़ेगा, अब जैसे मान लो probability of drawing a red ball, तुम रेड बॉल सेलेक्ट कर रहा है, उसका जो प्रोबेबिलिटी है वो किस चीज पे डिपेंडेंट है, बैग पे, तो वहां इस टाइप का प्रोबेबिलिटी काम में आएगा, क्योंकि क्या है, बैग तो तुम मान लो सेलेक्ट कर लिया, ठीक है, बैग सेलेक्ट किया, फिर अब जो बॉल ड्रॉ करे तो कॉम्पोजिशन अलग है ना, तो ए किस पे डिपेंडेंट है, बी पे, तो A given, this is conditional probability का formula, A given B is what, A intersection B by PB. ठीक है ना, कॉपी करो उसको। ये बेसिकली है ए का प्रोबेबिलिटी, बट ए ऐसे नहीं निकलेगा, वो अब किस पे हो गया डिपेंडेंट, बी पे। बेटा पेंट खराब हो जाएगा तो इधर आओ, कॉपी करो उसको। ठीक है, चलो ये हुआ। अब इसके बाद सबसे पहले इक्वली लाइकली का मतलब क्या होता है? तुम्हें कॉइन टॉस किया, probability of heads and tails is what? Same. तो इक्वली लाइकली मतलब जितने भी सारे आउटकम्स है सबका सेम प्रोबेबिलिटी है, ठीक है, दिस इज इक्वली लाइकली। इसके बाद में म्यूचुअली एक्सक्लूसिव का मतलब क्या होता है? कोई बता पाएगा म्यूचुअली एक्सक्लूसिव का मतलब क्या होता है? हाँ तुम बताओ। म्यूचुअली एक्सक्लूसिव को अगर हिंदी में समझाएं तो जब एक होगा तो दूसरा नहीं हो सकता है। अब तुम कॉइन टॉस किया, या तो हेड आएगा या फिर टेल आएगा। तुम डाई रोल किया, या तो वन या फिर टू या फिर थ्री या फिर फोर या फिर फाइव या फिर सिक्स। एक बार में दो चीज नहीं हो सकता है। और इसका जो सेट बनेगा वो भी डिसजॉइंट बनेगा, डिसजॉइंट बनेगा, ठीक है ना? क्योंकि जब एक हो, इंटरसेक्शन क्या है बेसिकली म्यूचुअली एक्सक्लूसिव का मेन चीज क्या है कि A intersection B is what? Zero. Clear है सबको? एग्जॉस्टिव का मतलब क्या होता है? वेरी गुड, जितना भी सारा इवेंट्स डिफाइंड है उन सब में से कुछ ना कुछ तो होगा ही। तुम बोला one two three four five six, जब डाई रोल करेंगे तो क्या इसको छोड़ के और कुछ आ सकता है क्या? इन छह में से कोई एक तो आएगा ही ना, इन सबको छोड़ के तो और कुछ भी नहीं आ सकता है। दैट इज एग्जॉस्टिव, ठीक है। एंड अगर इसको मैं संग में यूज करता हूं, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव एंड एग्जॉस्टिव, इसका मतलब क्या है? जितना भी सारा इवेंट्स डिफाइंड है उन सब में से कुछ ना कुछ तो होगा, एंड जब एक होगा तो दूसरा नहीं हो सकता है। That is mutually exclusive and exhaustive. Exam में ये सब बेसिक बेसिक चीज में कंफ्यूज हो जाएगा, बोलेगा एग्जॉस्टिव करेगा एक्सक्लूसिव, ठीक है। ये समझ में आ रहा है सबको? म्यूचुअली एक्सक्लूसिव एंड एग्जॉस्टिव जो है इसका कुछ इस तरीके से बनता है, ये ए है और ये बी है। मैंने समझा? अब पूरा एरिया कवर कर लिया है क्योंकि ए और बी छोड़ के कुछ और हो नहीं सकता है, और जब ए होगा तो बी हो नहीं सकता है। अब इस केस में, इस केस में म्यूचुअली एक्सक्लूसिव एंड एग्जॉस्टिव का मतलब क्या है? Probability of A union B will be one, क्योंकि इन दोनों को छोड़ के तो और कुछ हो ही नहीं सकता है ना। But exhaustive does not guarantee कि दोनों एक संग हो सकता है कि नहीं हो सकता है। एग्जॉस्टिव क्या बोल रहा है कि अगर दो इवेंट्स है इनमें से कोई एक तो हो गई, इनको छोड़ के और कुछ नहीं हो सकता है, बट दोनों साथ में भी हो सकते हैं। अब जैसे कॉपी कर रहा था क्या? कर लो कर लो।
ऑनलाइन में यहाँ तक सबको समझ में आ रहा है? यस नो सब लोग चैट बॉक्स में लिखेगा। ठीक है? अब देखो probability of A union B is what? One. Mutually exclusive and exhaustive के लिए कर रहे हैं। A union B is one, so P A plus P B minus P A intersection B is one, और ये क्या हो जाएगा? Zero. So P A plus P B is equal to one. ठीक है? हाँ या ना? तुम लोग अपना डैशबोर्ड में जाएगा, अभी नहीं जाना है, डैशबोर्ड में जाएगा, वहाँ पर देखना एक बेसिक वर्कशीट बोल के होगा। तो आज का क्लास जब मैं करा दूँगा तो घर में जाके डेली होमवर्क सिस्टम फॉलो करना है। तो घर में जाके आज बेसिक प्रोबेबिलिटी का पूरा वर्कशीट को एकदम अच्छे से पूरा बना लेगा। कल सेम टाइम पे जब हम लोग आएँगे तो हम लोग डाउट्स करेंगे उसका, ठीक है? जो जो नहीं समझ में आएगा वो हम लोग करेंगे। और शिवांगी मैम का क्लास को चालू कर देगा देखना। और इसी वीक में एक क्लास मैं तुम लोग का आर Programming का कराऊँगा, तो क्या तुम लोग का आर Programming चालू हो जाएगा, ठीक है? फिर तुम लोग को आर Programming में बेसिक में सात से आठ लेक्चर है, वो तुम लोग को कवर करना है, ठीक है? ये वाला हो गया सबका कॉपी, ठीक है? आगे बढ़ते हैं। अब ध्यान देना थोड़ा ऐसे बेसिक, ठीक है यहाँ तक, ठीक है, ओके। अब जैसे देखो मैं लिखता हूँ x plus y is ten, तो अगर x का वैल्यू वन है तो y का वैल्यू कितना होगा? X का वैल्यू टू है तो y का ऐसे जा रहा है, ठीक है? X and y are variables, ठीक है? आज जो हम लोग करेंगे उस टॉपिक का नाम है रैंडम वेरिएबल, ठीक है? उस टॉपिक का नाम है रैंडम वेरिएबल। मेरा बात ध्यान सुनो, एक एग्जांपल लेते हैं, कोई कुछ कॉपी नहीं करेगा, कुछ कॉपी नहीं करेगा, ठीक है? ध्यान दो, ध्यान दो इस पे। टू कॉइन्स आर टॉस्ड, तो इसका सैंपल स्पेस क्या बनेगा? रुक जाओ, हम जिसको बोलेंगे वो बोलेगा। लास्ट बेंच फोन देख रहा है ना, क्यों देख रहा है फोन? बोलो, सोचो हमको कैसे पता चला? गलत, मेरा यहाँ भी एक आँख है। वापस से रिपीट करें, ध्यान से सुनो, एकदम शांति मन से सुनो। ये क्या बताइए, सत्संग, तुम तुम लीन हो जाओ, ठीक है? तुम बोलो, अगर दो कॉइन उछाले हैं, ठीक है, तो सैंपल स्पेस क्या बनेगा? इमेजिन करो, पहले सोचो, ठीक है? तुम दो कॉइन ऐसे उछाला, ठीक है, तो सैंपल स्पेस क्या क्या बन सकता है? हेड्स हेड्स, Tails heads, tails tails, बोलो और कैसे, और एक और हो सकता है तो हाँ, हेड्स टेल्स, वेरी गुड, ठीक है। जो हंसा, ठीक है, हंसो, एक दिन मैं हंसूँगा, हंसो। रिजल्ट वाले दिन फोन आता है ना, भैया बहुत डर लग रहा है, भैया क्या होगा, ठीक है। एस ये बना दिए, सैंपल स्पेस बना दिए। अब एक बात बताओ, प्रॉब्लम पहले समझो, पहले प्रॉब्लम समझो, प्रॉब्लम है क्या। प्रॉब्लम ये है भैया, ये तो वर्ड्स पे है, ठीक है, इसको हम स्टैटिस्टिकल एनालिसिस, स्टैट्स क्यों पढ़ते हैं, पहले ये समझो स्टैट्स का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है। अब जैसे मान लो मेरा फर्म है, ठीक है, it's a one person company, ठीक है, the average turnover is eight to ten crore, ठीक है। अरे मज, सोचो, अच्छा सोचने से होता है, ठीक है। The average turnover is eight to ten crore, last five years से ग्रोथ इज थ्री हंड्रेड परसेंट। नहीं नहीं नहीं, सोचो ऐसा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल टेन करोड़, ठीक है, तो ये एक समराइज डेटा है। जब तुम लोग मैम का क्लास देखेगा उसमें बहुत सारा तरीके से ग्राफ बनता है। देखो अब क्या है ना, मैं मैनेजमेंट का आदमी हूं, तुम लोग कर्मचारी आदमी है, ठीक है। तो मेरे कंपनी में मान लो इतने सारे कर्मचारी हैं, तुम लोग को क्या काम, एनालिस्ट का मतलब क्या होता है, वो क्या करता है, वो ये करता है कि भाई सर देखिए ये जो ग्राफ है ना, फॉर एग्जाम्पल ये ग्राफ हमारी कंपनी का ग्राफ है, तो इसके लिए ये ग्राफ कैसे बना, इसके लिए उसको डेटा पॉइंट्स चाहिए, चाहिए ना भाई डेटा पॉइंट्स। तो अब जैसे मान लो दस साल से मैं बिजनेस कर रहा हूं, ठीक है, बच्चों का व्यापार कर रहा हूं मैं, ठीक है, तो दस साल से मैंने जो किया, अब एक डेटा पॉइंट यहां आ रहा है, फिर एक डेटा पॉइंट यहां आ रहा है, फिर एक डेटा पॉइंट यहां आ रहा है, फिर यहां आ रहा है, फिर यहां आ रहा है, तो ये ग्राफ बना। मैनेजमेंट को मतलब नहीं है, मैनेजमेंट को ये मतलब नहीं है कितना बच्चा आया, क्या हुआ, मैनेजमेंट को सिर्फ समराइज फिगर्स चाहिए। अब मैं जब क्लासरूम के बाहर, मैं तुम लोग के सामने कितना अच्छा हूं, क्लासरूम के बाहर जब मैं भी जाऊंगा ना, आवाज सुनना बस, मैं खाली ये बोलता हूं कि इतने बच्चों ने एग्जाम दिए, मेरे को समराइज रिपोर्ट दो कि इतने बच्चों ने एग्जाम दिया, मेरे को परसेंटेज में बात करो कि CM1 कितनों का क्लियर हुआ, नहीं क्लियर हुआ तो क्या उन्होंने मॉक दिया। मैं एग्जाम्पल समझा रहा हूं तुम लोग को, ठीक है। नहीं क्लियर हुआ तो क्या बच्चे, कितने बच्चे ऐसे जो फेल हुए लेकिन उन्होंने मॉक नहीं दिया, समझ रहे? तो डेटा, आज के दिन पे डेटा, तुम लोग के जैसे लोगों का इतना डिमांड क्यों बढ़ रहा है? डेटा, इतना डेटा है, उसको यूजफुल इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करके देने वाले लोग कौन है? तुम लोग हो, ठीक है। Stats is not only important for ActuarialScience, stats is important for a chartered accountant, for a MBA, for a FRM, for a CFA, any, तुम कुछ भी कर लो भाई, कुछ भी, तुमको उसमें स्टैट्स तो सिखा, पूरा CS1 का स्टैट्स तो सिखाएंगे ही सिखाएंगे, ठीक है। आज तुम लोग घर जाते हो, मम्मी पूछती है बेटा एग्जाम कैसा गया, तुम लोग उसको डे टू डे लाइफ में यूज करते हो। तुम लोग बोलते हो मम्मी 80% लग रहा है कि 70 से 100 के बीच में आएगा, मेरे को लग रहा है कि मेरा 90 के ऊपर आएगा। लग रहा है मींस what, you are 90% confident. लग नहीं रहा है कि मैं पास होऊंगा, you are not, मैंने 20% लग रहा है कि नहीं होगा। यही तो है ना, हम लोग डे टू डे में ऐसे ही तो यूज करते हैं, लगभग मोटा मोटी। Management needs these figures, okay. And how does this, अब जैसे मैं बोलता हूं मेरे को ग्राफ दिखाओ, मैं ऐसे बोलता हूं मेरे को ग्राफ दिखाओ। अब जैसे हमने एक डाला था 6 महीना पहले, वो हमने खुद से पूरा, जैसे हमने क्या किया, हमने, अ, मेंबरशिप स्टेटिस्टिक्स फॉर एग्जांपल, ठीक है, मेरे को ये देखना है कि अब मेरे को अभी मेरा नया बैच आएगा ना, मैं बच्चों को सजेस्ट कौन सा करूं, IFoA करूं, IAI करूं कि SOA करूं। मैं कोई बायस नहीं हूं यहां पर, स्टेटिस्टिक्स में बायस का कोई रोल नहीं है। मैं देखूंगा लास्ट 5 साल में ग्रोथ रेट देखूंगा मैं, ठीक है, मैं ग्रोथ रेट देखूंगा, जिस इंस्टीट्यूट का सबसे ज्यादा होगा ना मैं उसको बोल दूंगा भाई that is the best institute. चीज समझो, जहां के मेंबरशिप स्टेटिस्टिक्स में ग्रोथ आ रहा है, तो management needs this summarise figures. तो ये क्या डेटा हुआ, ये तो कोई डेटा नहीं हुआ, इसको तो मेरे को कन्वर्ट करना पड़ेगा ना। ये एक यूज हुआ। दूसरा है फॉर एग्जाम्पल वेस्ट बंगाल में लोगों का आईक्यू, ठीक है, मेरे को एवरेज आईक्यू निकालना है, तो अगर मान लो वेस्ट बंगाल छोड़ के बाकी सबका निकालेंगे तो 170 आएगा, उसको इंक्लूड करेंगे तो 160 आएगा। ये एक डेटा है, ठीक है। तो बेसिकली मैं क्या पूरे वेस्ट बंगाल के लोगों का डेटा कलेक्ट करूंगा? नहीं, मैं क्या करूंगा, सैंपल्स ड्रॉ करूंगा। फॉर एग्जांपल इस अपने क्लास, आज जैसे मान लो इस क्लास में 50 लोग बैठे हैं, ठीक है, ऑनलाइन में 100 लोग हैं, 150 लोग हैं, मैं सबसे नहीं पूछूंगा, मैं जब तक दिखाता हूं आ, कितना है मैथ्स में, बोलो ना, 89, तुम्हारा कितना आया 95, तुम्हारा कितना आया 74, मोटा मोटी 80। ये है स्टैट्स का रोल, ठीक है। मैनेजमेंट नीड, तुम समझो, तुम जो पढ़ रहे हैं ना भाई, management need this summarise figures, ठीक है, और कुछ नहीं चाहिए उसको। तो ये जो, ये इससे तो कुछ नहीं निकल के आ पा रहा है, तो किसका मदद लेंगे हम लोग, Random वेरिएबल का मदद लेंगे। तो बेसिकली Random वेरिएबल क्या करता है, वो पहला बात तो नंबर्स एसोसिएट करता है। तुमने सुना होगा we are very good with numbers, हम लोग नंबर्स एसोसिएट करेंगे with each element of this sample space. For example मैंने एक Random वेरिएबल बनाया नंबर ऑफ टेल्स, ठीक है, नंबर ऑफ टेल्स। तो अगर मैंने नंबर ऑफ टेल्स बोला तो अब देखो ये क्या हो सकता है, जीरो, वन और टू। मैंने रैंडम वेरिएबल के मदद से नंबर्स एसोसिएट किया with each element of the sample space. So zero corresponds to the case when both are heads, one corresponds to these two cases and two corresponds when both are tails. तो मैंने नंबर्स एसोसिएट किया with each element of the sample space, किसके मदद से? रैंडम वेरिएबल के मदद से। ठीक है, अब इसके बाद देखो मैं क्या करूँगा, अब मैं एक प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन बनाऊँगा। अब मैं एक प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन बनाऊँगा। एक्स है, probability capital X is equal to small x है, इसका मतलब क्या है, capital X small x value लेगा कितना प्रोबेबिलिटी के साथ में, what is the chance of occurrence. तो जीरो आएगा one out of four cases में, तो वन बाय फोर, वन आएगा two out of four cases में एंड टू आएगा one out of four cases में। समझा? जीरो आ रहा है वन बाय फोर केसेस में, वन आ रहा है टू बाय फोर केसेस में एंड टू आ रहा है वन बाय फोर केसेस में। समझ में आ रहा है? सो बेसिकली ये जो पार्ट है, ये जो पार्ट है ये क्या है, ये जो पार्ट है ये क्या है बताओ? ये मैंने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, टोटल प्रोबेबिलिटी क्या है वन। इसको बोलते हैं प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल। अब मैं निकाल सकता हूँ, मेरे को अगर एक्सपेक्टेशन निकालना है, बेसिकली एवरेज निकालना है, इसको इससे मल्टीप्लाई करूँगा, इसको इससे मल्टीप्लाई करूँगा, इसको इससे मल्टीप्लाई करके सम कर दूँगा। मैं निकाल सकता हूँ वेरिएबिलिटी कितना है। तुम चीज समझो। अब मैं इसको आगे स्टेटिस्टिकल एनालिसिस में यूज कर सकता हूँ, मैं इसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन कर सकता हूँ, मैं और और प्रोबेबिलिटीज निकाल सकता हूँ। बट वो जो था सैंपल स्पेस वो तो वर्ड्स में था ना, तो ये जो मैंने टेबल में कन्वर्ट किया किसके मदद से किया, रैंडम वेरिएबल के मदद से किया। It takes the help of probabilities to decide upon its value. समझ में आ रहा है? मैं यहाँ पर दो चीज लिखता हूँ। It helps in associating numbers with each element of the sample space, ठीक है, it takes the help of probabilities to decide upon its value. Copy करो यहाँ से।
यहां तक सबको ठीक है, यस और नो? वही तो मैंने समझाया, Random वेरिएबल इंट्रोड्यूस तो इसीलिए किया ना, because numbers associate करना था, नहीं तो आप नंबर्स कैसे एसोसिएट करोगे। अभी दुर्गा पूजा तक सबका टारगेट CS1 में बेसिक मैं बता देता हूं क्या होना चाहिए। सब लोग फोकस करेंगे प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशंस तक का टॉपिक में, paper A as well as paper B का बेसिक, ठीक है। एंड फिर बेसिक पूरा कंप्लीट करके प्रोबेबिलिटी पहले देखो CS1 का कोर क्या है, कोर है प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशंस। यहां तक अगर कोई कर लिया तो उसको और कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। पहले कोर पे फोकस करना है, we need to spend 30-40% of the time, मतलब अभी रेगुलर 4 से 5 घंटा नियम से एकदम अपने को प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन तक का पूरा टारगेट बना के चलना है जितना हो सके। और पहला चैप्टर ही प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन है, तो पहला चैप्टर पूरा एकदम अच्छे से अपने को करना है, ठीक है। ध्यान दे, ये वाला हुआ, इसका कॉपी करो ये वाला, वही पूरा प्रोसेस को ही बोलते हैं Random वेरिएबल्स का मेथड। प्रोबेबिलिटी पहले कैसे कैलकुलेट थी, प्रोबेबिलिटी निकाले ना अपने, 1 क्या हो सकता है, 2 क्या हो सकता है, तो 1 2 को डिफाइन करना पड़ेगा ना। आप अगर ये बोलते हो प्रोबेबिलिटी x is 0, तो what is x, that x is random variable. आप ये डिफाइन कर रहे हो ना 2 टेल्स, आप ये जो डिफाइन कर रहे हो 2 टेल्स 1 टेल्स, तो you are defining x is number of tails, so that is random variable, ठीक है। यहां तक समझ में आ रहा है? किसी को कोई भी डाउट? ठीक है, आइए अब एक बार हेडिंग लगाना, Random variable. Random variable जो होता है वो दो टाइप का होता है, एक होता है डिस्क्रीट और एक होता है कंटिन्यूअस। इसका जो नोटेशन होता है capital X is equal to small x. Capital X हमारा Random वेरिएबल है, स्मॉल एक्स हमारा डमी वेरिएबल है। बेसिकली कैपिटल एक्स क्या क्या वैल्यू लेगा, ठीक है, तो ये चीज है। डिस्क्रीट में अपने को एग्जांपल में मैं आपको देता हूं 1 2 3 4 5 6, और यहां पर ऐसा होगा x lies between 1 and 6। यहां पर क्या होता है, पॉइंट वाइज होता है, ठीक है, और यहां पर क्या होता है, इंटरवल वाइज होता है, इंटरवल वाइज होता है, ठीक है। यहां पर अगर अपने को टोटल प्रोबेबिलिटी निकालना होगा ना तो अपने करेंगे सम, और यहां पर अपने करते हैं integration. Integration is nothing but it is summing over a continuous range. Summing over a continuous range involves integration, ठीक है। अब देखो पॉइंट वाइज, अब देखो एसी का पैनल के तरफ में सब लोग देखो, एसी का पैनल में देखो क्या लिखा हुआ है, 20 लिखा हुआ है, तो ये 20 के बाद क्या होगा, 21, 22, but room temperature can be anything, it is somewhere near 20.2 और 19.8 और 20.6, right. So room temperature can be in a range of 16 to 32, but AC panel, AC panel में क्या हो सकता है, 20, फिर 21, फिर 22, तो that is discrete. सबसे पहले आइडेंटिफाई करना बहुत जरूरी है कि क्या चीज डिस्क्रीट है और क्या चीज कंटिन्यूअस है। तो कुछ एग्जांपल्स लेते हैं। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स डिस्क्रीट, क्यों, आधा स्टूडेंट थोड़ी हो सकता है भाई। जैसे बहुत सारा बच्चा लोग बोलता है कि हमको पेपर ए का चाहिए, पेपर बी का नहीं चाहिए, बोला नहीं होगा, ठीक है। फिर भी फेल हो गया पढ़ने के बाद भी, तो बोलेगा आपका वाला में फेल हुए, तो इसलिए वैसा नहीं। तो बोलेगा हमको पहला 10 चैप्टर पढ़ा देंगे क्या, नहीं। Number of student is discrete. जैसे number of claims, what is a claim, what is a claim? Claim क्या होता है, आप जो प्रीमियम पे करते हो, जब कंटिंजेंट इवेंट अराइज होता है इंश्योरेंस कंपनी में, तब फिर वो जो आदमी है, जो पॉलिसी होल्डर है, वो एक क्लेम सबमिट करता है। फॉर एग्जांपल गाड़ी का इंश्योरेंस लिया है, गाड़ी ठुक गई, तो तुम जाएगा इंश्योरेंस कंपनी के पास में कि मेरा गाड़ी ठुक गया है, आप मेरे को पैसा दो या फिर मेरा गाड़ी पूरा नया बना के दो। तो number of claims is what, discrete और continuous? Discrete, either I will not submit a claim और वन क्लेम और टू क्लेम और three claim, whatever, but amount of claim continuous. Amount of claim can be three lakh fifty thousand, two thousand, three lakh fifty two thousand five hundred forty six point something. तो जो अमाउंट ऑफ क्लेम है वो कुछ भी हो सकता है, ठीक है।
ठीक है, ये वाला कॉपी हो गया। अब इसके बाद में हेडिंग लगाना, यहां तक कॉपी हुआ। अब इसके बाद में हेडिंग लगाना discrete random variable. Discrete random variable में सबसे पहले हेडिंग लगाना प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन, पीडीएफ। ठीक है, तो प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन में सबसे पहले नोटेशन, तो नोटेशन में आएगा probability capital X is equal to small x is equal to F, small f है ये, नीचे कैपिटल एक्स है। ठीक है, इसका मतलब क्या है, probability at a particular point, माने एक पर्टिकुलर पॉइंट पे कितना प्रोबेबिलिटी है, उस पर्टिकुलर पॉइंट पे कितना प्रोबेबिलिटी है वो अपने को प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन से पता चलता है। कॉपी करिए, ठीक है, यहां तक कॉपी हुआ। अब इसके बाद प्रोबेबिलिटी एक्स, अपना जो पुराना वाला जो एग्जांपल था उसमें अगर हम लोग देखेंगे probability x is zero which is F zero which is F x zero, so ये क्या हो जाएगा one by four. Probability x is one, F one F x one, so this is two by four. Probability x is equal to two, F two F x two is what, one by four. Example already copied, जो भी अपने बनाए थे ना, ठीक है।
अब इसके बाद में लिखना conditions for a valid PDF, conditions for a valid PDF. सबसे पहला fx should be greater than equal to zero for all का सिंबल देख लो x, इसका मतलब क्या, प्रोबेबिलिटी नेगेटिव नहीं हो सकता है। एंड दूसरा है टोटल प्रोबेबिलिटी हमेशा कितना होगा, तो summing over the range of x, fx is equal to one. ठीक है, अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होगा तो ही वो एक वैलिड पीडीएफ बनेगा, वरना वो वैलिड पीडीएफ नहीं बनेगा। कॉपी करो यहां तक। इसके बाद लिखना है एग्जाम्पल। तो एग्जाम्पल में सबसे पहले जैसे मान लो x minus five, एक मिनट रुको, जैसे मान लो पहला मैं देता हूं f x is equal to one by four, यहां पर x देखो वन टू थ्री फोर। सबसे पहले तो मेरे को ये बताओ कि ये एक डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल है कि कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल है? डिस्क्रीट कैसे पता चल रहा है? रेंज देख के पता लगेगा कि डिस्क्रीट है कि कंटिन्यूअस है। तो रेंज देख के यहां पर क्या पता लग रहा है कि ये डिस्क्रीट है। Is it okay to all of you? ठीक है, तो एफ एक्स मेरा जो आ रहा है वो क्या आ रहा है, वन बाय फोर। ठीक है, तो अब अपने क्या निकालेंगे, एफ वन। तो एफ वन कितना आएगा, one by four. F two निकालेंगे तो वो भी सेम ही आएगा। एफ थ्री निकालेंगे, एफ फोर निकालेंगे, सारा क्या आएगा, वन बाय फोर। एंड सबका सम करो, one by four plus one by four plus one by four plus one by four is what, one. तो ये क्या है, ये एक वैलिड पीडीएफ है। Is it okay to all of you? ये एक वैलिड पीडीएफ है। क्लियर? कॉपी करो इसको। हम्म, छोटा एफ कंटिन्यूअस में भी छोटा एफ यूज होता है, वो क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन है। ठीक है, इसके बाद एफ एक्स जो दिया है x square by thirty, x दिया है वन टू थ्री और फोर, तो सबसे पहले तुम निकालो F one, one by thirty, फिर निकालो एफ टू, क्या आएगा बताओ? एक्स स्क्वायर है, अच्छा ठीक है, एफ थ्री और एफ फोर, सबको सम करो, summing over the range of F x, x कहां से कहां तक जा रहा है? वन से लेके फोर तक, तो यहां पर क्या आएगा? One by thirty plus four by thirty plus nine by thirty plus sixteen by thirty. आज ही से सब लोग घर पे काम चालू कर देगा। क्या क्या होमवर्क दिया है शिवांगी मैम का, जो बेसिक लेक्चर्स का प्लेलिस्ट है वो पूरा कंप्लीट करेगा और पेपर भी धीरे धीरे करके चालू करेगा, ठीक है। मोस्टली ट्यूसडे या फिर वेडनेसडे में से एक दिन किस दिन लैपटॉप लाना है मैं बता दूंगा, ठीक है, उस दिन पेपर बी का क्लास होगा। ये वाला कितना आ रहा है बताओ? वन आ रहा है, सो टोटल प्रोबेबिलिटी वन है एंड सारा पॉजिटिव है, इसका मतलब क्या है? वैलिड पीडीएफ है, ठीक है। कॉपी कर लो इसको, समझ में आया कैसे करना है? हाँ, अब एक बार ना मैं पीडीएफ का आपको ग्राफ दिखाता हूं, पीडीएफ का ग्राफ कैसा दिखता है। कॉपी हो गया ये सबका? पीडीएफ का ग्राफ पे ध्यान दीजिएगा। अब जैसे ये जीरो है, ये वन है और ये टू है, यहां पर है वन बाय फोर और यहां पर है टू बाय फोर, ठीक है। तो वन बाय जीरो पे हाइट कितना था? वन बाय फोर का। वन पे हाइट कितना था? वन पे हाइट कितना था बताओ? अरे यार बोल नहीं रहे हो, बोल के बन नहीं रहा है, ठीक है। और फिर टू पे हाइट कितना था? तो बेसिकली यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर मैं एक्स माप रहा हूं और यहां पर मैं माप रहा हूं capital X is equal to small x. इसका मतलब क्या है, जहां जहां पर प्रोबेबिलिटी है वहां वहां पर हाइट है, और उन सारे पॉइंट्स को छोड़ के बाकी सब जगह पे क्या है, जीरो। माने कौन कौन से पॉइंट्स पे प्रोबेबिलिटी है इस ग्राफ से समझ में आता है हाइट से, because Y axis में मैं क्या माप रहा हूं, प्रोबेबिलिटी, ठीक है। तो जीरो होने का प्रोबेबिलिटी कितना है, वन बाय फोर, वन होने का two by four and two होने का वन बाय फोर। बना लीजिए इसको।
क्या चीज फिर से? पॉइंट ग्राफ क्या होता है? हाँ ठीक है, बट हाइट से बेसिकली क्लियर समझ में आ रहा है ना इसलिए। अब एक एग्जांपल देखो, जैसे मान लो एफ एक्स अपने को दे दिया है एक्स बाय फाइव और एक्स है one two three four five. अब बताओ ये वैलिड पीडीएफ है कि नहीं है? क्यों नहीं है? आप जैसे ही फाइव डालोगे तो वन आएगा, और जब आप सबका सम करोगे तो वन से बड़ा आ जाएगा। जैसे देखो आप पहले इसमें निकालो एफ वन, वो आएगा one by five, dot dot dot, आप निकालोगे एफ फाइव तो वो क्या आएगा वन। अब जब आप summing over the range of x f x करोगे, x runs from one to five, तो क्या आएगा one by five plus two by five plus dot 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 plus five by five. So this is greater than one, तो इसका मतलब दिस इज नॉट अ, अरे मुंह से बोलो ना, ठीक है, कॉपी करो इसको। चलो आओ, अब इसके बाद में हम लोग रिवाइज करेंगे सीक्वेंस एंड सीरीज। सबसे पहले एपी, तो एपी मतलब क्या होता है? अरिथमेटिक प्रोग्रेशन। सब लोग कॉपी करेंगे बिकॉज सबका एक बार पढ़ा हुआ होगा, बेसिक है एकदम। अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में नंबर्स कैसे होते हैं? A, A plus D, A plus two D. यहां क्या होता है? कॉमन डिफरेंस होता है, कॉमन डिफरेंस इज डी, ठीक है। इसका जो एन एट टर्म का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है? A plus N minus one into D, A plus N minus one into D. A is the first term. इसका जो एस एन का फॉर्मूला होता है N by two into A plus L, या फिर इसको हम लोग ऐसे भी कर सकते हैं N by two two A plus N minus one into D. Copy करो। एल मतलब क्या होता है? लास्ट टर्म। ए मतलब क्या होता है? First term.
क्यों भैया? जैकेट वैकेट लेके आओ, ठंड आ गया है। बंद कर दो एसी, इलेक्ट्रिसिटी का बिल बचाओ, बंद कर दो। नहीं बंद नहीं हुआ, वहाँ से लाल बटन दबाओ, बस। वो लोग को आदत है यार, तुम समझ नहीं रहे, दे आर हैबिचुएटेड। ये लोग को तो हो गया छह महीना पीछे, तुम देखा नहीं पीछे बैठा है मतलब क्या, सेकंड पेपर ले रहा है, थर्ड पेपर में क्लास के बाहर। वो जो था पहले, देखो हम समझाते हैं हम लोग का क्लास का ट्रेंड क्या है, देखो ठीक है, हम हम अच्छा ही बोल रहे हैं, तुम देखो हम तुमको बता रहे हैं ये कैपेसिटी यहाँ पर कितना है, साठ सत्तर बच्चा का है, बट हम लोग एडमिशन पाँच सौ बच्चे का लेते हैं, because we know analysis stats. तो ये देखो ये जितना भी सब है सामने, ये लोग सब नया एडमिशन है। तो मिडिल में देखिएगा मतलब दूसरा पेपर, लास्ट में मतलब तीसरा चौथा पेपर, और जो आ ही नहीं रहा है मतलब चार पाँच पेपर क्लियर है। मैंने यहाँ लाइव पढ़ा रहा हूँ, फिर भी वो उस रूम में रिकॉर्डिंग करेगा, पैर वैर फैला के एकदम आराम से। देखना अभी तो, अभी तो तुम नहीं ज्वाइन ही हो ना, रैगिंग वैगिंग ना हो जाए तुम्हारा अभी, ठीक है। ये ये जब आया था ना ऐसे इतना सा आया था, ये इतना सा, ठीक है। एक छोड़, सर फॉर्म कैसे भरते हैं, कैलकुलेटर ऑन कैसे करते हैं, और अभी नहीं ठीक है ऐसे, ठीक है। ये वाला अब हो गया। अब इसमें लिखो, अब जैसे one plus two plus three plus dot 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 plus n, तो क्या है, sum of first n natural numbers is what, n into n plus one by two. एक वो है देखो, उसका तो सर में दर्द हो रहा है, पीछे देखो उसका सर में दर्द हो रहा है, वो सोच रहा है मैं क्यों ही पैसे दिया वन प्लस टू पढ़ने का, उसके पेरेंट्स फोर्स किए उसको आने के लिए आज, नहीं तो वो आता नहीं। धूम फैंस, क्या दिक्कत है, ठीक है।
ठीक है, तो वन फॉर्म ऑफ फर्स्ट एन हो गया, स्क्वायर्स हो गया, अब क्यूब्स। भाई एसी के अगल बगल में बैठा मत करो तुम लोग, ठीक है ना। मेरे को जन्मना था यूरोप में, मैं कलकत्ता जन्म गया। मैं जा रहा हूं बेटा, क्या करूंगा इतने पैसों का, मैं कभी सोचता हूं कि मैं क्या करूंगा। हाँ क्या पढ़ाना नहीं छोड़ रहा हूं पागल, घूमने के लिए जा रहा हूं। मैं सोच रहा हूं वहां से ऑनलाइन क्लास ले लूं, पीछे स्विस एल्प्स, टॉबलेरॉन चॉकलेट देखा है तुम लोग? टॉबलेरॉन चॉकलेट वाला पहाड़ जाऊंगा मैं। पैसा जरूरी है बट सर्विस पूरा होता है। Sum of the cubes of the first n natural numbers n into n plus one by two का स्क्वायर, ठीक है, ये हो गया। अब इसके बाद में जीपी लिखो, ये कॉपी हुआ भाई, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जीपी ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में नंबर्स कैसे होते हैं? A, A R, A R square, A R cube, A R to the power n minus one. तो जो एन एट टर्म होगा A R to the power n minus one, यहां पर कॉमन रेशियो का कॉन्सेप्ट है। एस एन का दो फॉर्मूला है, A R to the power n minus one by R minus one when R is greater than one, और एक होता है A one minus R to the power n by one minus R when R is less than one, और एक होता है इनफाइनाइट जीपी का formula which is A by one minus R, R का जो वैल्यू होगा वो माइनस वन और वन के बीच में होगा तब। एक मिनट, हाँ अब जैसे एक चीज समझो, इनफाइनाइट जीपी है ना, अब जैसे मान लो तुमको क्या निकालना है, सम निकालना है, तो तुम सोच कि यहां पर माइनस वन और वन का कंडीशन क्यों लगाया गया है, तुम बताओ। यस, तुम्हारा नाम क्या है? आकर्ष। हाँ बताओ, सोचो भाई, ये सोच नहीं आएगा ना जब तक, तब तक मैं, मैं अभी वहीं पर बैठता था। माइनस वन और वन के बीच में ही क्यों है? तुमको, तुम्हारा नाम आकर्ष है, तुमको ये सोचना पड़ेगा, यहां पर सोच का पैसा मिलेगा तुमको। इतना सब लोग तो पढ़ ही रहे और सब सेम जगह से ही पढ़ रहा है। तुमको, मैं तुमको समझा रहा हूं, तुम्हारा फर्स्ट क्लास है ना, कौन से कॉलेज में हो, क्या बनना चाहते हो जीवन में?
कुछ अच्छा बोल देता भाई, मतलब वो तो बनेगा ही, वो तो बनेगा ही। Actuary बनना है ना, Actuary बनने के लिए माने तुमको दिमाग में पहले सेट होना होगा, तो सेट कर लिया ठीक है, बट पढ़ने से नहीं होगा। खाली पढ़ने से 25 लाख वाला Actuary बनेगा, चलेगा तेरे को उतना चलेगा? और अगर करोड़ों में कमाना है तो तेरे को दिमाग अपना खोलना पड़ेगा। माने ये समझ रहे हैं, पढ़-, पढ़ाई तुम मैथ रीड करेगा फिर रियल लाइफ से अप्लाई करने से होगा। दो ही चीज हो सकता है, या तो तुम टेक में कुछ अच्छा फोड़ ले, ठीक है, टेक में ऐसा कुछ फोड़ा है जिससे इंडस्ट्री में, हम लोग तो समझते हैं ना इंडस्ट्री, तुम्हारे इस पे नहीं समझते थे, 10 साल का गैप है, तुम्हारा 2024 में चालू किया, मैं 2014 में चालू किया था। अब समझ में आ रहा है कि या तो तुम टेक में कुछ बहुत अच्छा फोड़ लिया, जैसे आज जैसे मान ले मैनुअल जो काम है, मैनुअल काम को तुम ऐसा कर दिया कि भाई ऑटोमेटिक वो चीज हो रहा है, या फिर तुम कुछ नया इन्वेंशन लाया इंडस्ट्री में, जो तेरा, तेरा जो सर्विस है, तेरा जो प्रोडक्ट है वो सब लोग यूज कर रहे हैं, वो, वो तभी हो सकता है जब तेरे को माने तेरा अंदर से आएगा वो चीज, तभी हो सकता है। तो उस वे में डे वन से सोचो, Actuary बनना वो नहीं है, हम लोग बना देंगे, वो तुम पैसा देते रहो, तुमको कुछ नहीं करना है और उसमें ज्यादा दिमाग नहीं लगाना। तुमको ये सोचना है कि तुमको अंदर से आएगा कैसे, जब तुम मैथ पूरा अच्छे से रीड करेगा, समझेगा और ये सर्च करेगा, अप्लाई करेगा उसको रियल लाइफ में, तब। सर में दर्द हो रहा है तेरे, तुम अभी बोला मेरा सर दुख रहा है, तुम सर, तुम बोला सर में दर्द हो रहा है, क्या बोला ये? बोला सर में दर्द हो रहा है, तुम समझा? वो लोग को छोड़, तुम मेरा बात सुन, ठीक है। तो ये क्यों है ऐसा, तुमको सोचना पड़ेगा। देख दो टाइप का सीरीज होता है, एक है 2 2 स्क्वायर 2 क्यूब, तो जब 2 2 स्क्वायर 2 क्यूब है तो कभी 2 टू the power infinity भी होगा, तो उसका जो सम होगा वो क्या होगा, इंफिनिटी, तो उसका कोई वैल्यू नहीं निकल के आ पाएगा। बट अगर एक ऐसा सीरीज है 2 1 हाफ, छोड़ रहा हूं ठीक है, वो, वो कंप्यूटर में लगाया हुआ है, 2 1 हाफ 1 बाई 4 ऐसे अगर है तो इसका समहाउ वैल्यू क्या आएगा लास्ट में, 1 by 2 to the power infinity, तो this is tending to what, 0। तो इस टाइप का सीरीज का एस इंफिनिटी का वैल्यू निकाला जा सकता है जो कन्वर्ज कर रहा है। डाइवर्जिंग सीरीज मतलब 2 2 स्क्वायर 2 क्यूब, इसका इंफिनिटी का वैल्यू क्या होगा, कुछ नहीं होगा, समझता है? तो ये जो चीज है सीरीज ऐसा होना चाहिए अगर माइनस वन और वन के बीच में आ रहा है, जैसे क्या है 2 है, फिर इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं हाफ से तब 1 आ रहा है, फिर इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं हाफ से तो फिर क्या आ रहा है, हाफ आ रहा है। तो r should lie between minus one and one, तब वो सीरीज कन्वर्जिंग बनेगा, नहीं तो डाइवर्ज हो जाएगा।
समझा? ठीक है, कॉपी कर लो। अब देखो एक मैं क्वेश्चन लगा रहा हूं, two x by k k plus one and x अपने को दिया हुआ है one two three dot dot k. अब बोलो ये एक वैलिड पीडीएफ है कि नहीं? तो basically summation of F x, तो summation of two x by k k plus one, sum किसका है कौन बताएगा? ए तुम बताओ सम किसका है? तुम बताओ सम किसका है? तुम बताओ सम किसका है? तुम साइड हटो तो एक बार। तुम बताओ सम किसका है? तुम बताओ सम किसका है? मैं बोल रहा हूं सम किसका है? एक्स का सम है। तुम लोग को तो एक्स बोलने से ही सम किसका है? एक्स का सम है ना। ये क्यों पूछे सर, आप क्यों बार बार एक्स को बीच में ला रहे हैं? क्योंकि सम एक्स का है तो बाहर क्या निकलेगा? के, के प्लस वन और टू सब बाहर निकल जाएगा। ठीक है, अंदर क्या बचेगा? एक्स। सम जिसका है खाली वो अंदर रहेगा, बाकी सब चीज कांस्टेंट होके बाहर निकलेगा। अब रटना मत, एक्स अंदर रहेगा बाकी सब बाहर। एग्जाम में यही सम के का आ जाएगा, रटने वाला चीज नहीं है भाई ये। तो इसमें कुछ समझने वाला था नहीं इसमें। हम बोले सम एक्स का है तो एक्स वेरिएबल है तो खाली वो अंदर रहेगा बाकी सब बाहर। ठीक है, हाँ एक्चुअली पता है प्रॉब्लम क्या है, कांस्टेंट को लाइफ में कभी भी इज्जत नहीं मिला। जो बात है वो बात है भाई, people take them for granted. किसी का भी लाइफ में कांस्टेंट बन के देखो एक बार, ऐसा नाच नचाएगा ना। हाँ क्या बोल रहा है? जो बात है वो बात है, लेट्स फेस इट।
कोई दोस्त तुम्हारे लिए पेन ला देगा तो दस बार थैंक यू बोलेगा, मम्मी सुबह से आम खट रही है, पापा पैसा कमा रहे, कभी थैंक यू बोला है? नहीं। जो कांस्टेंट है, बोलता है अच्छा बात है, कांस्टेंट जो है ना उसको कभी इज्जत नहीं मिलता, वो बाहर। ऐसे ही है भाई लाइफ। वन आंसर हो गया और ये वैलिड पीडीएफ हो गया, ठीक है। ये कैसे आया? एक्स, एक्स के, अब देखो समेशन एक्स का था ना, तो एक्स पहले वैल्यू लेगा वन, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर, डॉट डॉट, फिर k। Sum of first k natural numbers and sum of first k natural numbers is what? K into k plus one by two. काटो पीटो तो वन आ रहा है आंसर, ठीक है। आज के लिए इतना ही पढ़ेंगे, इसको रिवाइज करके आना कल। कल साढ़े दस बजे मिलते हैं। लेट आएगा तुम्हारा प्रॉब्लम है, हम दोबारा नहीं समझाएगा।